जय हिंद साथियों, आप सभी का स्वागत है Seibei Classes में। आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं class 10th का Non Hindi चैप्टर का नाम है हुंडरू का जल प्रपात। ठीक है, तो चलिए देखते हैं क्या क्या क्वेश्चन दिया गया है। सबसे पहला क्वेश्चन है, महान मंजिल पर पहुंचने के लिए मार्ग भी होना चाहिए। तो मार्ग भी कैसा होना चाहिए? सीधा, महान, सपाट या फिर इनमें से कोई नहीं। तो पहला का सही आंसर है मंजिल भी महान होना चाहिए, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हुंडरू का जल प्रपात किस राज्य में है? झारखंड, बिहार, पश्चिम बंगाल या फिर उड़ीसा। तो दूसरा का सही आंसर ऑप्शन ए है, झारखंड में है हुंडरू का जलप्रपात। अगला क्वेश्चन है, हुंडरू का जलप्रपात झारखंड राज्य के किस जिले में है? दुमक, लोहरदगा या फिर छोटा नागपुर या फिर रांची। तो तीसरा का सही आंसर है ऑप्शन सी, छोटा नागपुर में है हुंडरू का जलप्रपात। अगला क्वेश्चन है, हुंडरू का जलप्रपात है ना रांची का, ना हजारीबाग का, ना छोटा नागपुर का, सबका। तो चार का सही आंसर है ऑप्शन डी, सबका है। अगला क्वेश्चन है, हुंडरू का पानी निरंतर संघर्ष के साथ चट्टान पर गिरता हुआ मानो की सृष्टि करता है। तो मतलब रिक्त स्थान में क्या आएगा? आग, सौंदर्य, इंद्रधनुष या फिर बाढ़। तो पांच का सही आंसर है ऑप्शन ए, आग की दृष्टि करता है, आग की सृष्टि करता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, छोटा नागपुर लेखक की दृष्टि में क्या है? नर्क है, जंगल है, स्वर्ग का टुकड़ा या फिर व्यावान भूमि है। तो छः का सही आंसर है ऑप्शन सी, स्वर्ग का टुकड़ा है। अगला क्वेश्चन है, हुंडरू के जलप्रपात पाठ की विद्या है, निबंध है, संस्मरण है, यात्रावृतांत है या फिर डायरी है। तो सात का सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, यात्रावृतांत है। अगला क्वेश्चन है, हुंडरू का जलप्रपात पाठ के लेखक है रामवृक्ष बेनीपुरी है, कामता प्रसाद सिंह काम है, प्रेमचंद है या फिर फणीश्वर नाथ रेणु है। तो आठ का सही आंसर है ऑप्शन बी, कामता प्रसाद सिंह काम है।
अगला क्वेश्चन है, हुंडरू जलप्रपात के पास किसने बंगला बनवा दिया? जिला बोर्ड ने, वहाँ के राजा ने, प्रधानमंत्री ने या फिर मुख्यमंत्री ने? तो नौ का सही आंसर है ऑप्शन ए, जिला बोर्ड ने बनवा दिया। अगला क्वेश्चन है, रांची से हुंडरू का जलप्रपात रिक्त स्थान मील की दूरी पर स्थित है, मतलब कितने मील की दूरी पर स्थित है? तो कितना है? सत्ताईस मील। अगला क्वेश्चन है, हुंडरू का जलप्रपात में किस संस्कृति का वर्णन है? आदिवासी संस्कृति, मुस्लिम संस्कृति, सिख संस्कृति या फिर ईसाई संस्कृति? तो ग्यारह का सही आंसर है ऑप्शन ए, आदिवासी संस्कृति का वर्णन है। अगला क्वेश्चन है, पुरुलिया रोड से हुंडरू की दूरी कितनी है? आ, तीन मील, तेरह मील, एक सौ तेईस मील या फिर तैंतीस मील? तो बारह का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, तेरह मील है। अगला क्वेश्चन है, हुंडरू का जलप्रपात रिक्त स्थान ऊंचा है, मतलब कितना ऊंचा है? 223 फीट, 230 फीट, 233 फीट या फिर 243 फीट? तो तेरह का सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, 243 फीट है। तो आज का वीडियो यहीं तक समाप्त होता है।